हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chocolate Ganache. तो chocolate Ganache पोरिंग कंसिस्टेंसी में एंड पाइपिंग कंसिस्टेंसी में हम दोनों तरीके से यूज़ करते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं Ganache. तो यहाँ पे Ganache बनाने के लिए मैंने लिया है फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप दूध से भी इस Ganache को बना सकते हो। तो दूध जब यूज़ करोगे तो उसी के साथ आपको बटर भी यूज़ करना है, क्योंकि क्रीम में जिस तरह से ज़्यादा फैट कंटेंट होता है उस तरह से milk में नहीं होता है। तो क्रीम में ज़्यादा फैट कंटेंट होता है, तो उसी तरह से फ़ैट कंटेंट बढ़ाने के लिए हमें अगर हम दूध यूज़ कर रहे हैं तो दूध में हम बटर मिक्स करेंगे ताकि दूध का जो फैट कंसिस्टेंसी है वो बढ़ जाए। ठीक है, तो अगर आपके पास क्रीम है तो आप क्रीम से Ganache बनाइए। आपको वन इस टू टू का रेशो लेना है Ganache बनाने के लिए क्रीम से। अगर आप 200 ग्राम्स का chocolate लोगे तो 100 ग्राम्स ऑफ आपको क्रीम लेना होता है। यहाँ पे आज मैं आपको दूध से Ganache बना के दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये 100 ग्राम्स ऑफ chocolate लिया है एंड इसमें मैं दो, ये नॉर्मल हमारा रेगुलर यूज़ वाला खाने वाला चम्मच है, तो इसका मैं ये दो चम्मच इसमें ये गरम दूध है, गरम दूध डाल रही हूँ। पहले तो मैं सिर्फ दो चम्मच डाल के देखूँगी एंड अगर मुझे लग रहा है Ganache बहुत टाइट हो रहा है तब इसमें हम और एक चम्मच दूध डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ दो चम्मच दूध अब डाला है एंड इसी के साथ ये एक चम्मच मैं हमारा सॉफ्ट वाला बटर डालूंगी। बटर डालने से फैट कंटेंट बढ़ जाएगा एंड हमारा Ganache बहुत ही स्मूथ एंड सिल्की बनेगा। ओके, तो इसको जस्ट एक सेकंड के लिए बाजू में रख देंगे ताकि गर्म दूध से chocolate अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखिए ये मेल्ट हो गया है एंड अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो देख आप देखोगे अच्छे से मिक्स करना है। अगर शुरुआत में आप देखोगे थोड़ा सा आपका chocolate आपको थोड़ा सा टेक्सचर अलग दिखेगा कि कुछ प्रॉब्लम हो गया ऐसे लगेगा, लेकिन नहीं, आपको अच्छे से इसको मिक्स करते जाना है एंड अपने आप ये सिल्की एंड स्मूथ बैटर में इसको कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए हमारा ये स्मूथ एंड सिल्की Ganache बिल्कुल रेडी है, जो हमने दूध से बनाया है। ये बिल्कुल भी क्रीम से नहीं बनाया है, दूध से बनाया है। तो ये दूध से बनाया हुआ दो चम्मच दूध मैंने सिर्फ इसमें ऐड किया है एंड एक चम्मच मैंने बटर डाला है एंड ये हमारा Ganache बिल्कुल रेडी है। हम इससे केक के ऊपर ड्रिप कर सकते हैं या टॉप को कवर कर सकते हैं। अभी ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही है। अगर हमें इससे टाइट वाला Ganache बनाना है, पाइपिंग करने के लिए इस Ganache को यूज़ करना है, तो हमें इसे फ्रिज में रखना होगा पंद्रह से आधे घंटे के लिए। तो इसको अच्छे से क्लीन रैप कीजिए एंड इसे फ्रिज में रख दीजिए, तो ये अच्छे से टाइट हो जाएगा। अगर ये टाइट हो जाएगा then हम इससे अच्छे से पाइपिंग कर पाएंगे। तो देखिए अब इसे मैंने फ्रिज में रख दिया था, आधा घंटा हो चुका है एंड आप देख सकते हो ये अच्छा सा टाइट हो चुका है। आप देखो किस तरह से ये टाइट हो गया है। अगर ये कुछ ज़्यादा ही टाइट हो गया होगा तो इसे अच्छे से स्पैचुला से, चम्मच से अच्छे से मिक्स करके सॉफ्ट बना लीजिए एंड then piping bag में डालिए, तो अच्छे से आप इसको पाइप कर पाओगे।
Ganache की कंसिस्टेंसी परफेक्ट होनी चाहिए, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा सॉफ्ट। आप देख सकते हो यहाँ पे ये मेरा Ganache बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बना है। आप देख सकते हो कितना परफेक्ट रोजेट बन रहा है। आप इसी तरह से छोटे छोटे फ्लावर्स हो, छोटे से मोदक हो या कोई भी बॉर्डर का डिज़ाइन आप इस Ganache से परफेक्टली बना सकते हो। आप देखिए कितना अच्छे से टेक्सचर आया है एंड कितने परफेक्टली सारे डिज़ाइंस डेकोरेशंस हम बना पा रहे हैं। तो ये हमारा सिर्फ दो चम्मच दूध से बना हुआ Ganache है। तो घर में अगर cream नहीं है तो बस इसी तरह से आप दूध से Ganache बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट भी ज़रूर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.